Welcome to Gyanear. दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे कि जो नेबुलाइजर मशीन होती है उसमें कौन कौन सी दवाइयाँ डाली जाती हैं, डॉक्टर्स क्या क्या डालता है, अगर आपके घर में है ये मशीन तो आपको कौन कौन सी दवाइयाँ यूज़ करना चाहिए, कब यूज़ करना चाहिए, इस वीडियो में आज आप ये सब कुछ जानेंगे। सो देखते रहिए। सो दोस्तों यहाँ पे हम देखते हैं नेबुलाइजर के अंदर दवाई डाली जाती है, सबको लगता है एक ही दवाई डलती है, एक ही दवाई नहीं होती है। ये बेसिकली दो कैटेगरी की दवाइयाँ होती हैं। पहली होती है दोस्तों ब्रोंकोडायलेटर्स। तो ब्रोंकोडायलेटर्स जो होते हैं ये ब्रोंकिस को डायलेट करते हैं। कई बार क्या होता है कि मशीन जो बोलते हैं नॉर्मल भाषा में मशीन लगवाना या नेबुलाइजेशन कराना, ये तभी कराया जाता है कि भाई बच्चे को निमोनिया हो गया है, किसी को अस्थमा है या किसी को COPD chronic obstructive pulmonary disease बोल सकते हैं, ये कुछ भी सिचुएशन बन जाती है तब ये मशीन लगाई जाती है। सो यहाँ पे ये दो तरह का होता है। एक होता है कि भाई ब्रोंकोडायलेटर्स, तो ब्रोंकिस को डायलेट करना। ब्रोंकिस कहाँ होती हैं? लंग्स के अंदर ब्रोंकिस होती हैं, ये हमारे सांस लेने में हेल्प करती हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है। तो जब जब इनके अंदर म्यूकस जमा हो जाएगा ब्रोंकिस के अंदर, तो जाहिर सी बात है आदमी को सांस लेने में तकलीफ होगी। तो जब जब ये ब्रोंकोडायलेटर का नेबुलाइजेशन कराया जाता है तो ये ब्रोंकिस चौड़ी हो जाती है, मतलब कि डायलेट हो जाती हैं और जो है म्यूकस निकल जाता है, तो आदमी को सांस लेने में जो तकलीफ आ रही थी वो गायब हो जाती है। तो यहाँ पे ब्रोंकोडायलेटर्स की बात करें तो एक होता है दोस्तों कौन, Asthaline. Asthaline आपको बहुत कॉमन रेप्सूल है दोस्तों, जो कि जिसके अंदर levosulbutamol होता है। और दूसरा यहाँ पे आता है दोस्तों dualin या डो बेस्ट के नाम से आता है मार्केट में। तो ये dualin के अंदर Asthaline का वाला जो साल्बुटामोल होता है वो भी होता है, साथ में एक इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड भी होता है। तो ये दो मॉलिक्यूल्स होते हैं, एक होता है क्या Asthaline, एक होता है dualin. तो ये सारे क्या होते हैं, ब्रोंकोडायलेटर्स। अब दूसरी बात करें स्टेरॉइड की कि भाई स्टेरॉइड भी होते हैं, तो यहाँ पे Budecort, very common Budecort आपको देखने को मिलेगा मार्केट में। Budecort के अंदर होता है क्या, budesonide. तो ये जो स्टेरॉइड होता है ये कब दिया जाता है कि भाई ये इन्फ्लामेशन को कम करता है, ये डायलेट नहीं करता, ये क्या है, इन्फ्लामेशन को कम कर देता है। भाई जब किसी व्यक्ति के जब बहुत दिनों तक सांस लेने में तकलीफ हो रही होती है, म्यूकस बहुत दिनों तक ब्रोंकिस के अंदर अट, अटका रहता है, तो वो ब्रोंकिस अंदर से बोलते हैं सूज जाती हैं, उनके अंदर सूजन आ जाती है। तो उस सूजन के कारण उसको छाती में दर्द होता है और उसको बहुत तकलीफ होती है मरीज को। तो उस तकलीफ से रिलीफ पाने के लिए यहाँ पे budesonide दिया जाता है, क्योंकि ये एक स्टेरॉइड है और ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड बोल सकते हैं आप इसे। तो ये क्या करता है दोस्तों, ये सूजन को कम करता है, इन्फ्लामेशन को कम करता है। सो अब अब जान लेते हैं कि भाई ये कहाँ कहाँ कैसे यूज होता है। देखो अगर किसी को अस्थमा है तो क्या करना है, आपको Asthaline वाला एक रेप्सूल दे सकते हैं और Budecort, ये दोनों मिक्स करके आप उसको मशीन में डाल के आप उसको नेबुलाइजेशन करा सकते हैं। अस्थमा में COPD chronic obstructive pulmonary disease है किसी को, तो उसमें क्या dualin और Budecort चलता है, क्योंकि ये थोड़ा हायर लेवल का दिक्कत होती है, हायर लेवल का आप बोल सकते हैं कंडीशन होती है, तो वहाँ पे थोड़ा आप ये dualin को इस्तेमाल करना पड़ता है। और उसी तरह से बहुत तरह तरह की दिक्कत होती है, जैसे कि भाई किसी की सांस फूल रही है, सांस लेने में तकलीफ हो रही है, उसको कोल्ड हो गया, कॉमन कोल्ड हो गया, बच्चों में अधिकतर कई बार नाक बहती है, उनको सर्दी हो जाती है, सांस लेने में बोलते हैं कि हपका उठता है, हपका बोलना चाहिए, हपका उठता है, सांस फूलने की बात है। तो उस कंडीशन में निमोनिया में बच्चों के लिए बहुत अच्छा इसका इलाज होता है, ठीक है। तो कई बार क्या होता है कि माता पिता घर पे ये मशीन रख लेते हैं, उनको पता नहीं होता है कि अब करना क्या है। तो आप डोज का हमेशा ये ध्यान रखो कि चाहे वो dualin डालो आप, चाहे Asthaline डालो, या दोनों मिक्स करके क्या बोलते हैं Budecort और Asthaline या Budecort या dualin, इन दोनों को मिक्स करके भी दिया जा सकता है, ठीक है। तो पहले आप डोज समझ लो, Budecort हो, Asthaline हो या dualin हो, इनको आपको आप हाफ रेप्सूल ही डालना, पूरा रेप्सूल नहीं डालना, आधा रेप्सूल डाल दो। ज़्यादा डिटेल में इसका डोज नहीं बताऊंगा, बस आप इतना ही समझ लो काफ़ी है। आधा रेप्सूल मशीन के जो चैम्बर होता है उसमें डालना है, और दूसरा आप चाहो तो Budecort भी मिक्स कर सकते हैं आधा रेप्सूल, और साथ में जो है आप वन एम एल एन एस भी डाल सकते हो। एन एस जो नॉर्मल सलाइन वाटर होता है वो डाल सकते हो वन एम एल, जिससे क्या वेपर अच्छा बनता है। तो ये होता है उसका डोज। बारह घंटे में सिर्फ दो ही डोज दिए जा सकते हैं, ऐसा नहीं कि हर दो दो घंटे में आप नेबुलाइजेशन करा रहे हो, ऐसा भी नहीं करना, ओवरडोज हो जाएगा, क्योंकि ये भी एक ड्रग है, ये भी शरीर के अंदर ही जा रहा है, वो जस्ट एक नेजल के माध्यम से आ रहा है, इनहेल करके जा रहा है, तो ये भी ड्रग है। ऐसा नहीं कि हाँ ठीक है हवा में ले रहा है तो कितनी बार कर जाओ, ऐसे नहीं करना। तो ये बारह घंटे में दो डोज रहते हैं, और दोनों डोज के बीच में आप चार घंटे का या छः घंटे का इंटरवल रख सकते हो कि भैया अभी एक बजे दिया था, शाम को छः बजे दे दो या शाम को चार बजे दे दो। तो ये होता है दोस्तों नेबुलाइजेशन के ड्रग्स। अगर बात की जाए इसके कॉन्ट्रा इंडिकेशंस की कि भाई ठीक है ये तो बहुत कॉमन है और बहुत यूज़ कर सकते हैं, तो इसमें आपको एक चीज़ हमेशा याद रखना चाहिए कि किसको नहीं देना है। देखो भाई, अगर किसी को हार्ट प्रॉब्लम है, किसी जो बुजुर्ग आदमी उसको अस्थमा है लेकिन साथ में हार्ट की भी कुछ प्रॉब्लम है, तब उसको नहीं देना। अगर किसी को एलर्जी है, कई बच्चों में भी रहती है और कई एडल्ट्स में भी रहती है, तो एलर्जी है अगर आपको budesonide के प्रति तो बिल्कुल ना लें, आपकी एलर्जी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो स्टेरॉइडल एलर्जी भी होती है कई लोगों को, तो ये चीज़ ध्यान रखें। जीआईटी पेट में कोई गड़बड़ी है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में कोई प्रॉब्लम है, यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन है, यूटीआई में कोई प्रॉब्लम है, तब नहीं देना है। बस यही इसके कुछ कॉन्ट्राइंडिकेशंस हो सकते हैं। सो, बस यही है दोस्तों कि नेबुलाइजेशन में ये तीन तरह की दवाइयाँ डाली जाती है, कौन सी, सल्बुटामोल और इप्राट्रोपियम और जो है budesonide. तो मैंने आपको बता दिया, आज के लिए सिर्फ इतना ही। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक करें, नए हो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। सो, इसी तरह की मेडिकल की वीडियोस आपको समय समय पर मिलती रहेंगी। सो, मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों, तो जय हिंद, वंदे मातरम।